जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। आज का विषय सामान्य विषय से हट करके है और मैं आप सभी से प्रार्थना करूंगा कि अगर इस प्रकार के दोष से, जिसे हम ब्रह्म राक्षस दोष कहते हैं, अगर इस प्रकार की पीड़ा से आप पीड़ित हैं तो सबसे पहले तो योग्य और अनुभवी साधक जानकार किसी व्यक्ति से दिखाइए। हालांकि आज का जो यह प्रयोग है इसमें किसी भी प्रकार का कोई तिर्यक प्रभाव नहीं है, क्योंकि यह एक प्रयोग नहीं बल्कि सदाशिव का ही पूजन का एक विधान है। भगवान सदाशिव ही एक एकमात्र ऐसे देवता हैं, एक ऐसे महादेव का एक ऐसा स्वरूप है, ईश्वर का एक ऐसा स्वरूप है जो कि हर प्रकार के दोषों को शांत करने का पूर्ण रूप से सामर्थ्य रखते हैं। ब्रह्म राक्षस कितने भी प्रबल क्यों ना हो, शिव की कृपा से, रुद्र की कृपा से या तो वो शांत होते हैं या बंधित होते हैं। अब ब्रह्म दोष जो है यह अनेकों प्रकार का है, जिसके विषय में चर्चा हम अपने पहले के वीडियोज में कर चुके हैं। चार पांच वीडियो चैनल पे हैं, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। अब आज जो है एक छोटा सा विधान है, इसे कोई भी कर सकता है। यह छोटा सा विधान है, इसे आप पहले समझ लीजिए। इससे पहले कि इस विधान को शुरू करें, मैं आप सभी से निवेदन करूंगा कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, आपके कोई प्रश्न हो तो कमेंट करें। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक और सिद्ध साबरी विद्या नामक दूसरे यूट्यूब चैनल का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, कृपया आप सभी वहां भी अवश्य जुड़ें। सबसे पहली बात यह आती है कि ब्रह्म राक्षस कितने प्रकार के हैं। ब्रह्म राक्षस का एक प्रकार नहीं होता, अनेक प्रकार होता है। कोई ब्रह्म जो है पीड़ा देते हैं, कोई ब्रह्म रहते हैं पीड़ा नहीं देते, लेकिन आपके कार्यों में कभी भी सफलता नहीं प्रदान प्राप्त होने देते। और अनेकों बार कई सारे ब्रह्मस्थान पे दिखा करके भी अगर आपको छुटकारा नहीं मिल पा रहा हो, नियति ने यह तय कर दिया है कि इस ब्रह्म दोष को भुगतना ही है जीवन में, तो उस अवस्था में आपको जो है सदाशिव की शरणागति स्वीकार कर लेनी चाहिए। अगर आपके भीतर सामर्थ्य बचा हो आर्थिक रूप से तो रुद्राभिषेक के माध्यम से आप जो है संकल्प लेकर के कि इस दोष के समानार्थ, इस दोष की शांति हेतु आपको यह करना है, तो रुद्राभिषेक आप करवाइए। अगर आप वह भी नहीं करवा सकते हैं तो यह जो प्रयोग है, अगर आपके पास बिल्कुल भी सामर्थ्य नहीं बचा है तो उस समय जो है यह प्रयोग करना चाहिए। ब्रह्म कभी भी जनेऊ से शांत होते हैं। बाल ब्रह्म में दो प्रकार की चीज़ों को कहा जाता है। एक कहा जाता है कि बारह वर्ष से अधिक के होने के पश्चात जो है वह जनेऊ की मांग करते हैं, और बहुत बार यह भी होता है, यह निर्भर करता है चीज़ों के ऊपर। बहुत बार यह होता है कि पुराने जो ब्रह्म हो वो किसी कारणवश कोपित होकर के आते हैं और शरीर इत्यादि में विभिन्न प्रकार की बाधा उत्पन्न कर देते हैं, और बहुत बार अभिचार में चलाए गए होते हैं। हर प्रकार के भी जो भी ब्रह्म हो, जब भी उनको बांधा जाएगा या उनको बैठाया जाएगा, उसमें जनेऊ, खड़ाऊ, लंगोट, झंडा, यह सब अति महत्वपूर्ण होता है। यह प्रयोग तभी करना है जब वह रुष्ट हो, कुपित हो, किसी भी माध्यम से शांत ना हो रहे हो। ऐसे समय में आपको किसी भी शिव जी के ऐसे मंदिर में जाना चाहिए जहां शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा हुई हो।
ऐसे शिवलिंग के पास आपको यह प्रयोग नहीं करना है जो कि कोई उठा करके पीपल वृक्ष के नीचे रख दिया है, किसी और का शिवलिंग रखा हुआ है किसी के घर का, वैसे जगहों पे नहीं करना है। प्राण प्रतिष्ठित शिवलिंग जहाँ शिव मंदिर का विधिवत स्थापना हुआ है वहीं आपको प्रयोग करना है। यह किसी भी प्रकार का तंत्र प्रयोग न होते हुए एक प्रकार का सात्विक प्रयोग है, साथ ही महाशिव को प्रसन्न करने के हेतु है और कहीं ना कहीं उनसे निवेदन किया जाएगा। इसमें आपको क्या क्या चीज़ लगेगा? इसमें आपको जोड़ा जनेऊ लगेगा, दो जनेऊ चाहिए, दोनों जनेऊ सादा होना चाहिए, सफ़ेद जनेऊ। और मिट्टी का एक पात्र लेंगे आप, एक मिट्टी का पात्र लेंगे, गाय का कच्चा दूध लेंगे, गाय का कच्चा दूध, एक मिट्टी का पात्र, दो जनेऊ और एक लोटा जल, सिर्फ इतना ही आपको लेना है। जिस व्यक्ति के ऊपर भी ब्रह्म राक्षस की पीड़ा है, ब्रह्म दोष है, चाहे वो प्रकट रूप से है, शरीर पे खेलना शुरू कर दे रहा है, कोई उसको संभाल नहीं पा रहा है उस अवस्था में भी, या फिर सामान्य है, खेल नहीं रहा लेकिन शरीर पे है, परेशानी कर रहा है उस अवस्था में, इन दोनों अवस्थाओं के लिए आपको सुबह सुबह यह प्रयोग करना है। एक लोटा जल जो लेंगे, और लोटा जो रहेगा कभी भी पीतल का रहेगा, इस बात का ध्यान रखें। तांबा का लोटा में यह प्रयोग नहीं करना है। पीतल का लोटा हो, सादा जल लें, उसमें थोड़ा सा गंगा जल डालें, जो गाय का दूध लाएं, कच्चा दूध, मिट्टी का जो पात्र लाए हैं उसमें भर लीजिए। दोनों जनेऊ जो है उसको गंगा जल से पहले प्रक्षालित करके उस मिट्टी के पात्र में डाल दीजिए और उसे आप लेकर के मंदिर चले आइए। मंदिर में आने के पश्चात हाथ में जल लेकर के सर्वप्रथम आप यह बोलेंगे कि मेरे घर में जो यह ब्रह्म दोष है इसकी शांति हेतु हे सदाशिव, मैं आपको यज्ञोपवीत समर्पित करने का संकल्प लेता हूँ। हे सदाशिव, आप यज्ञोपवीत को स्वीकार करके उस ब्रह्म को शांत करने की कृपा करें। सिर्फ आपको इतना ही बोलना है, बिल्कुल सामान्य विधि बता रहा हूँ। अब यहाँ पर है कि यज्ञोपवीत का समर्पण सदाशिव को प्रत्येक व्यक्ति नहीं कर सकता अगर वैदिक विधि में जाएंगे तो। अगर आपका यज्ञोपवीत हुआ है तो ही आप समर्पित कर सकते हैं किसी भी देवी देवता को, अगर नहीं हुआ है तो नहीं कर सकते हैं। तो इस अवस्था में आपको क्या करना चाहिए? इस अवस्था में आप जो है संकल्प ले लें। संकल्प यह लें, अब आपको यहाँ पे क्या बदलना होगा, हाथ में जल के यह संकल्प लेंगे कि हे सदाशिव, यज्ञोपवीत में ब्राह्मण के द्वारा, पुजारी जी के द्वारा आपको समर्पित करने का संकल्प लेता हूँ, कृपया आप इसे स्वीकार करके शांति प्रदान करें। और आपको ब्राह्मण से कुछ नहीं बोलना, केवल उनको बोलना है कि पंडित जी जनेऊ बाबा को चढ़ा दीजिए, ठीक है। वो दो जनेऊ लेंगे, उसमें से एक जनेऊ जो होगा जब वो चढ़ाएंगे, हालांकि आपको जो है देते समय अब थोड़ा सा निर्भर करेगा, अगर समझ में उनको आ गया तो कहीं बोलेंगे कि अरे दूध में क्यों भींगा हुआ जनेऊ है, कच्चा दूध में भींगा हुआ जनेऊ क्यों है। तो उनको देने से पहले आप जनेऊ को निकाल करके किसी प्लेट में या अपने हाथ में रख लीजिए या दीजिए उसको ये करके, और दूध जो है वहीं पे आपको रखे रहना है। तो जनेऊ जो है बाबा को चढ़ा देंगे तो एक जनेऊ सदाशिव के हेतु समर्पित होगा, दूसरा जनेऊ आप मन में यह बोल करके देंगे कि हे सदाशिव, आप अपने माध्यम से हमारे घर में उपस्थित उस ब्रह्म शक्ति को शांति के हेतु मैं आपको ही समर्पित कर रहा हूँ, कृपया आप अपने माध्यम से उसे शांत करें। और दूसरा जनेऊ उस ब्रह्म के हेतु समर्पित हो जाएगा पुजारी जी के माध्यम से सदाशिव को। और अगर आप जनेऊ पहनते हैं तो इसमें आपके माध्यम से कहीं भी सीधे सीधे पूजा उसको नहीं मिल रहा है तो लाग लगने का कोई चिंता नहीं है। इसमें शिव को आप समर्पित किए वह चीज़। शिव को समर्पित करने के बाद जो कच्चा दूध है वो कच्चा दूध सदाशिव के शिवलिंग के ऊपर डालेंगे, सदाशिव को समर्पित करते हुए कि हे सदाशिव, आप जो है इसे स्वीकार करें और उस ब्रह्म को शांत करें। यह बोल करके कच्चा दूध उनके ऊपर डाल देंगे। उसके पश्चात जो है अभिषेक करेंगे जल से। और आप अब दीपक जलाना चाहते हैं, दीपक इत्यादि धूप दीप जला लीजिए, प्रणाम करके चले आइए। इसको और विशेष विधि से करने के लिए जो जनेऊ समर्पित करना है उस जनेऊ को अभिमंत्रित किया जाता है। अगर आप योगोपवीत धारण करते हैं तो योगोपवीत के मंत्र से उसको अभिमंत्रित कर सकते हैं, नहीं करते हैं तब आपको यह, और अगर करते हैं तो भी अगर आप इस स्रोत को जप करते हुए कम से कम पाँच पाँच बार प्रत्येक जनेऊ पर आपको जो है इस स्रोत का पाठ करना है, जिसे ब्रह्मकृत शिव स्रोत कहते हैं। इस स्रोत का पाठ अगर आप करते हैं तो आपको अत्यंत लाभ होगा इस दोष की शांति हेतु। दूसरी चीज़ यह है कि यह आप कब करेंगे? यह आप मंदिर में करेंगे। यह स्रोत या तो आप पीडीएफ में डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल लीजिए और वहाँ पे भी आप बैठ के कर सकते हैं, या फिर आप अगर कंठस्थ कर लें तो अति उत्तम है। तो इस स्रोत में क्या होगा कि दूध में डाल के घर से तो जनेऊ को लाएं, लेकिन मंदिर में जब बैठेंगे वहाँ पे पहले आप वहाँ मंदिर में बैठ करके शिव जी के सम्मुख एक जनेऊ को हाथ में लिए और इस पूरे मंत्र का जो ये जितने श्लोक हैं, आठ श्लोक हैं, इन आठों श्लोकों का आप पाठ कर लेंगे। ब्रह्मोवाच ओम नमस्ते भगवान रुद्र भास्कर मिति तेजसे नमो भवाय देवाय रस्य मुझ आत्मने। यह जो पूरा मंत्र है पूरा का पूरा नमः समृत मूर्तये, यह पूरा का पूरा मंत्र जो है शुरू से अंतिम तक आप पाठ करेंगे। ये एक बार पाठ हुआ। ऐसे आप पांच बार पाठ करके पुनः जनेऊ को दूध में डाल दीजिए, दूसरा जनेऊ निकालिए, उसमें पाठ कीजिए और पुनः जनेऊ को दूध में डाल दीजिए और फिर प्रार्थना इत्यादि करके दोनों जनेऊ को अच्छे से निकाल लीजिए। स्वयं समर्पित करना है तो एक एक करके जैसे बताएं वैसे करें या फिर पंडित जी को देके करवाएं। इससे क्या होगा कि यह जो जब समर्पित होगा तो उसकी उग्रता में शांति आएगी जो घर में उपस्थित है। ब्रह्म पिशाच ब्रह्म राक्षस वो जिस भी योनि का है, चाहे वो देव योनि का ही क्यों ना हो, अगर वो उग्र हो गया है किसी भी कारणवश, चाहे वह विचार के कारण हो, अविचारी गतिविधि के कारण हो या कुछ आपकी किसी गलती के कारण हो, उसमें शांति आएगी। और आपको सदाशिव से बार बार प्रार्थना करना है। अंतिम काम एक यह करना है, जब आप दूध और जल इत्यादि से अभिषेक करेंगे तो जो जल शिव जी के ऊपर से नीचे गिरेगा उसे अपने पात्र में थोड़ा सा जल लेकर के आएंगे और उसी जल में जो चंदन होता है, सही चंदन जो होता है लकड़ी से घसने वाला, उसको घस के वो चंदन उस व्यक्ति के माथे पर लगाएंगे जिस व्यक्ति के ऊपर ब्रह्म दोष है या आ रहा है, जिसके ऊपर में सदाशिव का इसी मंत्र का जो ब्रह्मकृत शिव स्रोत है इसका पाठ करते हुए आप लगा देंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा पीडीएफ का, या फिर उस पूरे मंत्र को ही हम लिख देंगे, आप लोग उसे देख करके स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए। तो इस प्रकार से आप जो है एक सामान्य छोटा सा प्रयोग कर सकते हैं। इसके माध्यम से आपको थोड़ी सी शांति मिलेगी, उसकी उग्रता कम होगी, आपको समय मिलेगा कुछ और करने के लिए। हालांकि ये चीज़ें काफ़ी अधिक उग्र होती हैं, इसलिए इसे में स्वयं से बहुत अधिक प्रयोग नहीं करना चाहिए, लेकिन महादेव के माध्यम से चीज़ों को शांत किया जा सकता है और यहाँ पे सिर्फ वही बताया गया है। फिर भी अगर आपके मन में जरा सा भी संशय हो, शक हो कि आप कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, कुछ दिक्कत तो नहीं, तो आप बिल्कुल ना करें, किसी योग्य जानकार व्यक्ति की सहायता लेकर के करें। और एक बात मैं यह मजबूरी में बोलना पड़ रहा है, क्योंकि कारण किसी के सबके साथ अलग अलग हो सकता है, कौन किसके साथ क्या स्थिति है यहाँ से नहीं बता सकता। हम जो चीज़ें बताएं कॉमन रूप से बताएं, फिर भी यह बात मैं बोल रहा हूँ कि अगर किसी भी प्रकार की हानि होती है तो उसके लिए चैनल जिम्मेदार नहीं है। आप किसी योग्य व्यक्ति से सलाह लेकर के करें अगर आपको विश्वास नहीं है या भय है तो। अगर आपको पूर्ण विश्वास हो, तरीके से आप करना चाहते हैं तो अवश्य करें इसका प्रयोग। इसमें किसी भी प्रकार का चूंकि कोई तंत्र का यह विधान नहीं है, इसलिए इसमें आपको शांति ही प्राप्त होगी। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।